अंधभक्तों, बेटा कल रात से देख रहा हूं तुम लोगों को बड़ी मिर्चें लगी पड़ी हैं। भारत बंद है, भारत बंद है, इनकन्वीनियंस हो रही है। बेटा एक दिन के भारत बंद से तुम्हारे को इनकन्वीनियंस हो रही है, उस भारत बंद का हिसाब कौन देगा जो तुमने पिछले छह साल से कर रखा है? जी हाँ, भारत बंद ही कर रखा है। ना ही फार्मर्स की इनकम बढ़ रही है, ना ही किसी को रोजगार मिल रहा है और ना ही देश की जीडीपी बढ़ रही है। ये भारत बंद नहीं है तो और क्या है? अब बेटा ऐसा है, चुपचाप अपना दिमाग लगा के इस भारत बंद का सपोर्ट करो, तभी भारत खुलेगा, समझे? दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में, जहां पर हम बात करने वाले हैं भारत बंद के बारे में। पिछले दो दिन से देश के जो अंधभक्त हैं, जो गोबर खा खा कर जिनको गोबर का हैंगओवर हो गया है, वो लोग पूरे देश की जनता को समझाने में और खासकर से जो मेट्रो सिटीज में जो अर्बन जनता है उसको ये समझाने पे लगे हुए हैं कि ये जो भारत बंद है इससे आप लोगों को बहुत तकलीफें होंगी, बहुत परेशानियां होंगी, बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा और आप किसी भी भारत बंद को सपोर्ट मत करिए। एक्चुअली दोस्तों ये लोग आपको इनकन्वीनियंस का पार्ट या फिर तकलीफों का, मुश्किलों का पार्ट इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि ये लोग जानते हैं कि अब देश की जनता जो है फार्मर्स के साथ आके खड़ी हो चुकी है। ऐसे में अगर और लोगों ने फार्मर्स का साथ दिया, ये प्रोटेस्ट बढ़ता चला गया तो मोदी सरकार के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन के खड़ी हो जाएगी। इस वीडियो में मैं खासकर से बात करना चाहूंगा अंधभक्तों के ऊपर कि भारत बंद हो रहा है एक तरफ, गोदी मीडिया एक तरफ लगी पड़ी है कि किसी भी तरीके से भारत बंद को फ्लॉप कर दिया जाए, वहीं दूसरी तरफ सरकार भी लगी पड़ी है कि जैमर्स लगा दिए गए हैं जिससे भारत बंद की ज्यादा पब्लिसिटी ना हो पाए। वो अलग बात है कि सरकार के सारे मंसूबे जो हैं वो फेल हो रहे हैं पूरी तरीके से, लेकिन अंधभक्त क्या बात कर रहे हैं भारत बंद के बारे में? अंधभक्त जो है आखिरकार वो क्या ज्ञान पेल रहे हैं? तो कुछ अंधभक्तों के ट्वीट दोस्तों यहां पर मैं आपको सुनाना चाहता हूं, जिसमें सबसे पहला अंधभक्त है कपिल मिश्रा। जी हां, कपिल मिश्रा वही अंधभक्त है जो कल भीड़ को उकसाने पे लगा हुआ था, ये समझाने पे लगा हुआ था कि भारत बंद कोई नहीं कर सकता। बेटा भारत तेरे बाप का नहीं है जो तेरे से पूछ के कोई बंद करेगा। सबसे पहले कपिल मिश्रा का एक ट्वीट सुनाना चाहता हूं आपको, जहां पर कपिल मिश्रा कहता है कि मेरे पास दिल्ली के फल सब्जी मंडियों के व्यापारियों के फोन आ रहे हैं, व्यापारी मजदूर सब आज मंडियां खोलना चाहते हैं, केजरीवाल सरकार के अपॉइंटेड मंडी चेयरमैन जबरदस्ती उनको बंद रखने का निर्देश दे रहे हैं। इस ट्वीट में उसने एलजी को और दिल्ली पुलिस को टैग किया और साथ में नीचे लिखा कि दिल्ली की फल सब्जी मंडियों को जबरदस्ती बंद होने से रोकिए। साफ साफ यहां पता चल रहा है कि कितनी बुरी तरीके से हिली पड़ी है अंधभक्तों की भी और सरकार की भी। ये प्रोटेस्ट बड़ा हो चुका है और इस बात का सबसे बड़ा प्रमाण यही है कि भारत बंद में आज सबसे पहले अरविंद केजरीवाल को हाउस अरेस्ट कर लिया गया। कल हमने देखा था कि अरविंद कल हमने देखा था कि अखिलेश यादव को भी अरेस्ट कर लिया गया था जब वो प्रोटेस्ट कर रहे थे। इन बड़े-बड़े लीडर्स के प्रोटेस्ट से ये बात क्लियर हो जाती है, साफ हो जाती है कि ये भारत बंद ऑलरेडी सक्सेसफुल हो चुका है। ये भारत बंद ऑलरेडी बहुत बड़ा मैसिव लेवल पे जा चुका है। अब ये भारत बंद मोदी जी की औकात से बाहर जा चुका है। वहीं दोस्तों दूसरी तरफ गोदी पत्रकार कम अंधभक्त ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं, दीपक चौरसिया जिनमें से एक हैं, उनका ट्वीट जरा देखिए कि वो क्या कहते हैं। गुजरात में नहीं होगा भारत बंद, लागू रहेगी धारा 144, उल्लंघन करने वाले पर होगी कार्रवाई। दूसरे ट्वीट में वो कहते हैं दिल्ली पुलिस ने खुलासा किया है कि पंजाब में खालिस्तानी मूवमेंट के लिए पाकिस्तान रच रहा है साजिश, आईएसआई पंजाब में खालिस्तान मूवमेंट के लिए लखबीर सिंह रोड़े का इस्तेमाल कर रहा है। अब ऐसा कोई भी स्टेटमेंट नहीं है जो पुलिस की तरफ से सामने आया हो अभी तक। यहां पर ये अपने आप ही खालिस्तानी वाला यहां पर एंगल लेकर आ चुका है और इस पूरे के पूरे भारत बंद को डिफेम करने का काम कर रहा है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया, ये भारत बंद ऑलरेडी बहुत बड़ा सक्सेसफुल मूवमेंट हो चुका है। ये छोटे मोटे मूंगफली के छिलके जो हैं इस भारत बंद का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। और जहां दोस्तों इतने सारे लोग बातें कर रहे हैं, इतने सारे अंधभक्त अपने गोबर को उगाल रहे हैं, अपने मुंह से गोबर के हैंगओवर में पागल हुए पड़े हैं, वहीं कंगना रनौत पीछे कैसे रहती। कंगना रनौत भी निकल कर आई, उन्होंने भी ट्वीट करा। ट्वीट में कहा, आओ भारत को बंद कर देते हैं, यूं तो तूफानों की कमी नहीं है इस नाव को, मगर लाव कुल्हाड़ी कुछ छेद कर देते हैं। रह रहकर रोज मरती है उम्मीद यहाँ, देशभक्ति से कहो अपने लिए देश का एक टुकड़ा अब तुम भी मांग लो, आ जाओ सड़कों पे और तुम भी धरना दो, चलो आज ये किस्सा खत्म ही करते हैं। कहीं ना कहीं कंगना रनौत जो है वो एक तरीके से लोगों को भड़काने का भी काम कर रही है इस ट्वीट से। लेकिन कितना ज्यादा खलबली मची हुई है भारतीय जनता पार्टी के खेमे में इस भारत बंद से, इन ट्वीट से साफ पता चल जाता है। इसी के साथ कुछ और अंधभक्तों के अकाउंट हैं जो बुरी तरीके से लगे हुए हैं इस चीज को ट्रेंड कराने में कि हर शहर चालू है। अरुण यादव नाम का यह अकाउंट जो कि बहुत बड़ा वाला अंधभक्त है, लिख रहा है और कोशिश कर रहा है, अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है पूरा कि आखिर किसी तरीके से ये हैशटैग ट्रेंड कर जाए। लेकिन सच्चाई ये है दोस्तों कि हैशटैग चाहे आप जितने भी ट्रेंड करा लें, लेकिन जमीन पे सच्चाई आप लोग बदल नहीं सकते हैं। और दोस्तों साथ ही साथ ट्विटर पे भी सच्चाई बदल नहीं रही है। जो भारत बंद का ट्रेंड है उस पे 2 लाख से भी ज्यादा ट्वीट्स इस टाइम पे हो चुके हैं, लेकिन हर शहर चालू है। जो ये पेड ट्वीट चलाया गया है बीजेपी आईटी सेल के द्वारा, इसमें साढ़े बारह हजार ट्वीट्स भी नहीं है। अब आप सोच सकते हैं कि आखिरकार कितने लोगों को इकट्ठा करके ये पूरा भारत का नाम देना उसको चाह रहे हैं। इसी के साथ कुछ ऐसे ट्रेंड्स भी चल रहे हैं, किसान स्टैंड्स विद मोदी। लेकिन इस ट्रेंड का सबसे बड़ी सच्चाई ये है जो मैंने अपनी कल की वीडियो में भी बताई थी कि मोदी जी जिस फार्मर को अपने मन की बात में लेकर आए थे, जिसको कहा था कि इसको फार्म लॉस से फायदे हुए इस किसान को, वो किसान भी इस टाइम पे kisan andolan का साथ देता हुआ नजर आ रहा है। और ये करारा तमाचा है अंधभक्तों के और मोदी सरकार के मुंह पे। वहीं पर कुछ और भी अकाउंट्स हैं जिनको मैं यहां पर मेंशन करना चाहता हूं। इंदु तिवारी ये लिखते हैं, कल शाम को इन्होंने लिखा था कि भारत कल उतना ही बंद रहेगा जितनी भारत में कांग्रेस बची है।
कांग्रेस के कहने पर तो मैं अपने रूम की लाइट भी ना बंद करूं, भारत बंद तो दूर की बात है, जबलपुर का एक किसान इनके हिसाब से ये कह रहा है। लेकिन मैं सबसे बड़ी बात ये कहना चाहता हूं कि अगर आपको लगता है कि कांग्रेस बैक्ड मूवमेंट है, अगर कांग्रेस ही किसानों का इतना बड़ा मूवमेंट करा रही है, कांग्रेस के पास ही इतने सारे जनता का ताकत है, जनता की बैकिंग है, तो कांग्रेस आखिरकार हर जगह पे इलेक्शन क्यों नहीं जीत जाती है? सिंपल सी बात है और सिंपल सा लॉजिक है। ये जो भीड़ है ये इंडिपेंडेंटली निकली हुई है, ये किसान हैं, ये अपने हकों की मांग कर रहे हैं, इसमें कांग्रेस का कोई भी लेना देना नहीं है। तो जो लोग आपको ये बातें समझा रहे हैं वो लोग तो पतली गली से निकल जाएंगे, वो लोग सब्जी खाते भी नहीं है, वो लोग तो रोटी के साथ शायद गोबर भी खा लेते हैं, लेकिन आपको तो सब्जी खानी है ना, तो जरा अपना दिमाग चलाइए। साथ ही सुशांत सिन्हा जो कल तक कंफ्यूज हुआ पड़ा था अपनी ही गोबर के नशे में, वो भी ट्वीट करता है और कहता है कि getting open market to sell produce, no commission to middleman, reduced tax, reduced transportation charges and taxes, protection from private player taking land and fixed timeline of 30 days to resolve disputes will benefit most of the marginalized farmers. Yes, marginal farmers, farmer acts game changer. ये गधे अभी भी इस चक्कर में लगे हुए हैं कि ये देश को शायद बरगला देंगे, सबको समझा देंगे कि आखिरकार फार्मर्स एक्ट कितना अच्छा काम किया है मोदी जी ने। ये उतना ही अच्छा काम है जितना अच्छा डिमोनेटाइजेशन था, जिससे आज तक एक भी काला धन वापस नहीं आया। ये उतना ही अच्छा काम है जितना अच्छा जीएसटी था, जिससे जितने भी व्यापारी थे उनकी कमर तोड़ दी गई है। इस सब खलबली में, सब हलचल में कुछ ऐसे भी गधे हैं जो इस टाइम पे भी सुशांत सिंह राजपूत के जस्टिस को मांगने निकले हुए हैं। नहीं नहीं, अच्छा काम है, आप करिए जस्टिस की मांग, लेकिन आप कहां कर रहे हैं ये तो देख लो थोड़ा सा। तो अभी थोड़ी देर पहले एक ट्वीट जो मैं आपसे शेयर भी कर रहा हूं यहां पर, जिसमें लिखा हुआ है कि रिमाइंडर फॉर दिल्ली वॉरियर्स, ये लिखा हुआ है नीचे, after Jantar Mantar protest Vijay Shekhar nine will do a protest in front of CM Kejriwal residence, so please must support and share. Date 10/12/2020, यानी कि परसों का दिन, टाइमिंग 2 पीएम, केजरीवाल के घर के सामने। अबे केजरीवाल का इस सब से लेना देना क्या है? सोच तो लो तुम कर क्या रहे हो। कोई भी कुछ भी कहता है और आंखें बंद करके चल देते हो। तुम्हारा नाम मुझे लगता है अंधभक्त नहीं, अंध गधे हो जाना चाहिए यहाँ पे। वहीं आपको बता देना चाहता हूं कि इंटरनेशनल सपोर्ट भी बहुत बड़ी हो चुकी है farmers protest के साथ। जस्टिन ट्रूडो ने फिर से अपनी सपोर्ट दी है, फिर से इसके बारे में एक डिस्कशन करा है कनाडा के अंदर। वहीं दूसरी तरफ यूएन में भी इसके बारे में बात चल रही है और इसको सपोर्ट किया जा रहा है। जो farmers protest चल रहे हैं उनको सपोर्ट किया जा रहा है। मतलब पूरी दुनिया गलत है, सारे लोग गलत हैं, किसान गलत हैं, सिर्फ मोदी जी और उनके अंधभक्त ही सही हैं, जिन्होंने आज तक एक बीज नहीं बोया है। साथ ही अभी अभी खबर ये भी आई है कि यूके में भी इसकी मांग उठने लग गई है कि इस farmers protest को सपोर्ट किया जाए और फार्मर्स बिल के बारे में एक इंटरवेंशन करी जाए इंडिया के अंदर। तो देश और दुनिया में फार्मर्स बिल को लेकर इतनी खलबली मची हुई है, farmer protest को लेकर इतनी खलबली मची हुई है, लेकिन मोदी जी क्या कर रहे हैं जानना चाहेंगे आप लोग कि मोदी जी क्या कर रहे हैं। तो मोदी जी का लास्ट ट्वीट आपको पढ़ के सुनाता हूं। ये किसानों के ही बारे में है, मन से वो किसानों के ही बारे में बात कर रहे हैं। जरा सुनिए इस ट्वीट को।
We need to work together to ensure timely rollout of 5G to leapfrog into the future and empower millions of Indians. प्रधानमंत्री मोदी। मतलब जब पूरा देश फार्मर्स के बारे में बात कर रहा है तो मोदी जी 5G internet के बारे में बात कर रहे हैं। जब पूरा देश इंटरनेट के बारे में बात कर रहा था कश्मीर में, उस टाइम पे मोदी जी फार्मर्स के बारे में बात कर रहे थे। ये आदमी कुछ अलग ही ट्रैक पे चलता है बॉस। अब इस वीडियो को खत्म करना चाहूंगा और अंधभक्तों को फिर से एक मैसेज देना चाहूंगा जो मैंने शुरू में दिया था कि बेटा अगर तुम्हारे को सच में भारत खुलवाना है तो आज के भारत बंद को सपोर्ट करना शुरू कर दो। मैं जानता हूं चाहे तुम मोदी जी के जितने भी बड़े भक्त हो, लेकिन कहीं ना कहीं तुम्हारे अंदर दिमाग है और तुम भारत बंद को कहीं ना कहीं निकलकर सपोर्ट करोगे, चाहे आज नहीं तो कल जरूर करोगे। और जिस दिन बेटा तुम लोग भी फार्मर्स को सपोर्ट करने निकल आए उसी दिन हमारा भारत खुलेगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोग भारत बंद को सपोर्ट कर रहे हो तो इस वीडियो को जन जन तक शेयर जरूर करें अंधभक्तों के साथ, और जो प्रोटेस्टर्स हैं उनके साथ भी शेयर करें। अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में Patreon का लिंक है, ऊपर ज्वाइन का लिंक है, दोनों में से किसी एक पर भी क्लिक करके आप लोग मुझे मंथली सपोर्ट कर सकते हैं, जिससे इसी तरीके के तड़कते भड़कते वीडियोस मैं आगे भी बनाता रहूं ना। अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुलाकात होगी आप सब लोगों से अगली वीडियो में।